हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल वैशाख महीने के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को सूरदास जयंती मनाई जाती है। इस दिन भगवान कृष्ण के परम भक्त संत सूरदास का जन्म हुआ था। सूरदास अपने साहित्यिक कौशल के लिए जाने जाते हैं। वे अपने दोहों, कविताओं और रचनाओं के लिए प्रसिद्ध हुए। आज भी उनकी रचनाएं पढ़कर लोग मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। आज सूरदास जयंती के मौके पर हम उनसे जुड़ी कुछ बातें जानते हैं। सूरदास जयंती इस साल छः फरवरी छः मई 2022 को है। सूरदास का जन्म 1478 ईस्वी में रूनकात गांव के ब्राह्मण परिवार में हुआ था। उनके पिता का नाम रामदास था। सूरदास के जन्मांत को लेकर अलग अलग धारणाएं हैं। कुछ लोगों का मानना है कि वो जन्म से अंधे थे, वहीं कुछ लोगों का मानना है कि वो जन्म से अंधे नहीं थे। सूरदास शुरुआत से ही साधु प्रवृत्ति के व्यक्ति थे। उन्हें गाने की कला वरदान में मिली थी। वे बहुत जल्दी ही प्रसिद्ध साधु बन गए। वे आगरा के पास गऊ घाट में रहते थे। इस दौरान उनकी मुलाकात वल्लभाचार्य जी से हुई। उन्होंने भगवान कृष्ण की लीलाओं का ज्ञान दिया और श्रीनाथ जी के मंदिर में लीला गायन का काम सौंप दिया। सूरदास ने जीवन भर इस काम को किया। सूरदास भगवान कृष्ण के परम भक्त थे। जब उनकी मुलाकात वल्लभाचार्य से हुई तो वो उनके शिष्य बन गए और पुष्टि मार्ग की दिशा दीक्षा प्राप्त कर भगवान कृष्ण की भक्ति में लग गए। उनकी लीलाओं पर गीत गायन करते थे। सूरदास भगवान कृष्ण से जुड़े दोहों और कविताओं को लिखते थे। हर कोई उनके इस कला से प्रभावित था। उन्होंने ब्रज भाषा में बहुत काम किया है। सूरदास से जुड़ी कई कथाएं प्रचलित हैं। कहते हैं कि एक बार सूरदास भगवान कृष्ण की भक्ति में इतना रम गए कि कुएं में गिर गए, जिसके बाद भगवान कृष्ण ने उनकी जान बचाई और आंखों की रोशनी वापस दे दी। जब भगवान कृष्ण ने सूरदास को कुछ मांगने को कहा तो उन्होंने कहा कि आप मुझे फिर से अंधा कर दें, मैं आपके सिवा इस दुनिया में किसी अन्य चीज़ को नहीं देखना चाहता हूँ। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको सूरदास जयंती से जुड़ी सारी छोटी बड़ी जानकारी अच्छे से दे दी होगी। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, मैक्सिमम से मैक्सिमम हर जगह से शेयर करें ताकि सबको ये जानकारी अच्छे से मिल सके। और दोस्तों, आप कमेंट बॉक्स में सूरदास जयंती या सूरदास जी इनके बारे में क्या कहना चाहेंगे, आप लोग हमें कमेंट सेशन में लिख के बताएं। और दोस्तों, इसी के साथ यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।